D D S Academy, the most trusted institute in Nagpur for J E E NEET.
गांजे की लत को पूरा करने के लिए चोरी की वारदातों को अंजाम देने वाले दो आरोपियों को मानकापुर पुलिस ने हिरासत में लिया है। एक ही मकान में चोरी के मामले में पकड़े गए इन आरोपियों से जब अधिक पूछताछ की गई तो इन्होंने वाहन चोरी जैसे अन्य अपराधों को भी कबूला।
पुलिस द्वारा मिली जानकारी के अनुसार आठ फरवरी दो हज़ार तेईस को मानकापुर पुलिस थाने में एक शिकायतकर्ता अमित जायसवाल पहुंचे। अमित ने अपने घर पर सामान के चोरी होने की शिकायत दर्ज कराई थी। शिकायत दर्ज करने के बाद पुलिस ने मामले पर कार्रवाई करते हुए आसपास के सी सी टी वी फुटेज खंगाले। गुप्त सूचना पर फुटेज के आधार पर दो संदिग्धों को पूछताछ के लिए हिरासत में ले लिया गया, जिनसे कड़ी पूछताछ करने पर दोनों ही संदिग्ध चोरों ने चोरी की घटना कबूली और दोनों ही आरोपियों ने घर से जो जेवर चुराए गए थे उसे जिस सुनार के पास बेचा गया था वहां से भी पुलिस ने जेवरात को जब्त कर लिया। इसी के साथ ही आरोपी उन्नीस वर्षीय सुजल उर्फ मिंटिया साकरे और श्रेयांश पाटिल दोनों ही जरीपटका निवासी है और आपस में गहरी दोस्त वाले दोस्त बताए जा रहे हैं। इनसे अधिक जांच करने पर इन्होंने पुलिस को दो अन्य वाहनों की चोरी की घटना को भी अंजाम दिए जाने की वारदात का खुलासा किया। ये गाड़ियां मानकापुर क्षेत्र से ही चुराई गई थी, जिसे भी पुलिस ने जब्त कर लिया है। बताया जा रहा है कि यह दोनों ही आरोपी हाथ मजदूरी का काम करते हैं और नशे की लत के कारण चोरियों को अंजाम देकर अपनी जरूरतों को पूरा करते हैं। फिलहाल पुलिस ने दोनों ही आरोपियों को हिरासत में लेकर मामले की अधिक जांच शुरू कर दी है।
यहाँ पे आठ तारीख को आठ फरवरी दो हज़ार तेईस में एक तकरारदार हमारे पास आए थे। उनका कहना था कि उनके घर से सामान चोरी गया है करके। तो आठ तारीख की घटना थी। वो आए हमारे पास। उनका नाम है तकरारदार का अमित किशोर जायसवाल, उम्र चालीस साल, रहना जमील सोसाइटी मानकापुर हद में रहते हैं वो। तो ये आए और उन्होंने तकरार दी हमें कि मेरे घर में सोना चांदी और कुछ रुपए ऐसे घरफोड़ी हुई है करके। उस प्रकार से हमने तकरार लेके उनका गुना दाखिल किया और हमारे जो टेक्निकल रहते हैं मदद से फुटेज देखे हैं और सब ये तांत्रिक मदद और बाकी लोगों के पूछताछ गोपनीय माहिती से हमें वो चोरों को आ, मतलब पता चला कि ये लोग करने कर रहे कर रहे करके चोरी। तो हमने उन लोगों में से दो लोगों को हिरासत में लिया है। उनको कड़ी पूछताछ करने के बाद हमें पता चला कि उन्होंने इन दोनों ने घरफोड़ी की है करके, और जो सामान उन्होंने चुराया था वो जिस सोनार को उन्होंने बेचा था उस सोनार के पास से हमने वो आ, सामान जब्त किया है। तो हमने एक घरफोड़ी डिटेक्ट की है। उसके बाद वो ये जो दो आरोपी है, पहले का नाम है मिंटिया साखरे, उसकी उम्र उन्नीस साल है, रहना बाराखोली जरीपटका यहाँ पे। और दूसरा है श्रेयांश पाटिल, वो भी बारह जरीपटका बाराखोली वहीं पे रहता है, वो भी उन्नीस साल का है। ये दोनों दोस्त है, उन दोनों ने चोरी की है।
उनसे हमने सब मालूमात की तो उन्होंने हमें बताया कि ये सोनार है करके। वहाँ से हमने सोना चांदी सब हिरासत में लिया। उसके बाद इन्होंने और हमने जब पी सी आर लिया इनका और पी सी आर में जो पूछताछ की हमने, तो उन्होंने हमें दो गाड़ी जो है चुराई थी, कहाँ कहाँ से चुराई वो दो गाड़ियाँ भी डिटेक्ट की। वो जो गाड़ियाँ थी हमारे मानकापुर हद में से ही उन्होंने चुराई थी, वो भी हमने बरामद की है इनसे। ये कुछ नहीं करते, जो हाथ में आया वो मजदूरी वाला छोटा बहुत बड़ा काम करते थे, बाकी दिन भर ऐसे घूमते हैं। इनको जो ये नशा चढ़ा है गांजा पीने का और ये करने का, उसी वजह से ये चोरियाँ करते थे, ऐसा उन्होंने हमें बताया है और हमें ऐसे पता भी चला है कि वो नशा पानी करने के लिए चोरी करते हैं करके। ये जो हमारे डी बी पथक है, यहाँ के ए पी आई पाटिल सर है, अनूप है, डगवाल मेजर है हमारे यहाँ के, योगेश है, विजय यादव है, इन्होंने सबने मिलकर ये कार्रवाई की है और ये गुना डिटेक्ट किया है।
INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की report.
Enroll now. For more details, call.